सो MP MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि यहाँ पर ऑफिशियली न्यूज आ चुका है आपके Madhya Pradesh nursing PNST result को लेकर। काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे प्रिय विद्यार्थियों के, सर तेरह फरवरी को कोर्ट में जो हेयरिंग हुई थी, सुनवाई हुई थी, वहाँ पर रिजल्ट के बारे में उन्होंने क्या बोला। तो चलिए यहाँ पर हम चेकआउट कर लेते हैं और सारे फैक्ट इनके यहाँ पर आ चुके हैं। ये देखिए, कुल नर्सिंग कॉलेजेस जांच है ना, जांच में उपयुक्त न्यूनतम अनियमितता सब यहाँ पर है। और ऑफिशियल जो वेबसाइट है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट का, वहाँ पर भी जाकर अभी आपको दिखा देते हैं। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, हम आ चुके हैं यहाँ पर हाई कोर्ट ऑफ मध्य प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहाँ पर हम केस का स्टेटस देख सकते हैं जो कोर्ट में हुआ था। अब यहाँ पर केस का नंबर हमने इंटर कर दिया, केस का टाइप हमने इंटर कर दिया, हमारा ईयर इंटर कर दिया, और जैसे हम यहाँ पर शो करते हैं, सर्च करते हैं, तो इसका पूरा स्टेटस हमारे सामने आ जाता है। तो ये पूरा ओपन यहाँ पर हो चुका है। ये देखिए, तेरह फरवरी को हेयरिंग हुई थी, जहाँ पर इन्होंने बोला है कि अगली सुनवाई एक अप्रैल को होगी, यानी कि इन्होंने फिर से यहाँ पर डेट दे दिया। अब यहाँ पर देखा जाए तो ये काफ़ी टाइम से डेट के ऊपर डेट, तारीख के ऊपर तारीख दिए जा रहे हैं, है ना, आपने भी नोटिस किया होगा। लेकिन अब देखो बहुत हो गया, हद हो गई, मतलब एक लिमिट तक हम सहन कर सकते हैं, लेकिन अब तो हद हो गई। इन्होंने मार्च को भी छोड़ दिया, डायरेक्ट अप्रैल में इन्होंने डेट को रख दिया, और फिर जैसे अप्रैल आएगा फिर ये मई कर देंगे, फिर जून कर देंगे। हमारे करियर का क्या होगा, हमारे भविष्य का क्या होगा, इनको जरा सी भी फिक्र नहीं है। और यहाँ पर देखो, जो भी करना होगा अब हमें करना होगा, करियर हमारा है, भविष्य हमारा है, तो कुछ गाइड में करने वाला हूँ, फिक्र की कोई बात है नहीं। प्रेजेंट टाइम पे बहुत सारे ऑप्शन है आपके सामने, जहाँ से आप अपना ड्रीम है ना मेडिकल फील्ड में जाने का, वो पूरा कर सकते हो। क्योंकि अगर आपका रिजल्ट भी आ गया, ठीक है, तो वही आपको बीएससी नर्सिंग कोर्सेज में प्रवेश मिलेगा, वही चार साल का ट्रेनिंग आपको करना होगा। तो ये ट्रेनिंग तो आप कहीं से भी कर सकते हो, और ऐसी जगह मैं आपको बताने वाला हूं जहां पर आपका पैसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, मतलब फ्री में आप कर सकते हो। तो ऐसी जगह पर जाना पसंद आप क्यों नहीं करते? थोड़ा सा देखो डिफिकल्ट रहता है शुरू शुरुआत में, बट धीरे धीरे सब सही हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर मेरे को नहीं लग रहा कि ये रिजल्ट को जारी कर देंगे, यहाँ पर तो ये डेट के ऊपर डेट दिए जा रहे हैं, इससे आप भी परेशान हो गए और हम भी परेशान हो गए। इतना सारा डेट यहाँ पर देखो, आपने देखा होगा कि हम वेट कर रहे हैं अक्टूबर नवंबर से, और फिर ये डेट के ऊपर डेट यहाँ पर दिए जा रहे हैं। ये तो गलत बात है ना। तो अब आपको करना क्या है, देखिए, क्योंकि यहाँ पर वही दिखा रखा है, जितने भी वकील है, जितने भी जज है, सब यहाँ पर दिखा रखा है। और यहाँ पर चलो न्यूज़ में क्या बोला है वो भी देख लो। ये यहाँ पर भी न्यूज़ है और एक रास्ता मैं आपको दिखाने वाला हूँ प्रेजेंट टाइम पे, जहाँ पर आप फॉर्म भर सकते हो और बेनिफिट ले सकते हो। यहाँ पर न्यूज़ को देख लेते हैं पहले। नर्सिंग फर्जीवाड़ा, हाई कोर्ट में खुली 308 कॉलेजों की जांच रिपोर्ट। देखो यहाँ पर जो कॉलेजों का फर्जीवाड़ा है वो भी चल रहा है और रिजल्ट को लेकर भी यहाँ पर मामला चल रहा है। सीबीआई की रिपोर्ट, मध्य प्रदेश के पैंसठ नर्सिंग कॉलेज अयोग्य। यहाँ पर देख लो 65 अयोग्य है, 74 मानकों पर खरे नहीं। तो मामला और कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है। ये जबलपुर का न्यूज़ देख लो, नर्सिंग कॉलेज फर्जीवाड़े में सीबीआई की जांच यहाँ पर हाई कोर्ट में खुली है। जो सीबीआई जांच हुई थी ना, वो हाई कोर्ट में खुल चुकी है और सीबीआई ने कुल 308 कॉलेजों की जांच की, इनमें से पैंसठ अयोग्य पाए और चौहत्तर कॉलेजों को पूरा मानक पूरे नहीं है, क्राइटेरिया पूरा नहीं है उनका। और यहाँ पर और भी देख लो आप, सुधारा जा सकता है। एक सौ उनहत्तर नर्सिंग कॉलेज पात्र पाए गए। ये देखो आप, लॉ एसोसिएशन एडवोकेट विशाल बघेल ने यहाँ पर जारी किया। तो ये मामला है। तो ऐसे में अब करना क्या चाहिए आपको, क्योंकि कोर्ट ने तो आपको डेट तारीख यहाँ पर दे दी एक अप्रैल की। कितनी? एक अप्रैल। और एक अप्रैल बहुत दूर है, कैसे वेट करेंगे? इंतजार का पल बहुत डेंजर होता है। हमारा तो एक एक दिन, एक एक क्षण इंपॉर्टेंट है। विद्यार्थी हो ना, तो विद्यार्थियों के लिए समय कितना मायने रखता है वो आपको पता है, हमको पता है। क्लियर? तो अब करना क्या है आपको, प्रेजेंट टाइम पे पता है आपको, एनटीए ने फॉर्म निकाल रखे हैं नीट के, और नीट के थ्रू आप टॉप लेवल के जो कॉलेज है वहां पर क्यों नहीं जाते? थोड़ा सा मैं बता रहा हूँ, शुरुआत में डिफिकल्ट होगा, लेकिन जिंदगी की मतलब आपका जो लाइफ है, बाकी की जिंदगी आपकी सफल हो जाएगी। सो मेरे प्रिय विद्यार्थियों, प्रेजेंट टाइम पे इंडिया के जो टॉप लेवल के नर्सिंग इंस्टीट्यूट है, मेडिकल कॉलेज है, वहां पर फॉर्म भरे जा रहे हैं। अगर आपके पेरेंट्स, माता पिता मान जाए आपको मतलब वहां पर स्टडी करवाने के लिए, तो थोड़ा रिक्वेस्ट आप कर सकते हो, क्योंकि फिर ये भी मौका जाने वाला है। ये देख लो आप, ये exam N T A dot A C dot in का ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर हम क्लिक करके ये फॉर्म भर सकते हैं। ये अभी मौका है, मार्च में ये मौका भी जाने वाला है। ये नीट के फॉर्म आपको भरना होगा और पता है आपको इस फॉर्म के द्वारा कहाँ कहाँ पर आपको बीएससी नर्सिंग कोर्स करने का मौका मिलेगा, क्योंकि आप बीएससी नर्सिंग ही तो करना चाहते हो ना। पीएनएसटी का एग्जाम क्यों दिया आपने? बीएससी नर्सिंग करने के लिए। तो फिर यहाँ से कर लो ना आप ये फॉर्म भर के, ये फॉर्म स्टार्ट है, अभी के अभी भर सकते हो आप घर पे। ये देख लो आप, ये स्टार्ट है नीट यूजी 2024। मैंने आपको बताया भी था और मैं आपको अवेयर करता रहूंगा, क्योंकि आपका गुरु होने के नाते मेरा फर्ज बनता है।
तो यहाँ पर ये फॉर्म आप भर सकते हो। अब चलो, इसका डेट रहने वाला है नौ मार्च, इसका लास्ट डेट है। तो कुछ दिनों बाद ये मौका भी आपके हाथ से चला जाएगा। तो बैठ के आपके माता पिता जो भी गार्जियन है, बातें करना उनसे कि अब क्या किया जाए। PNST वाले तो रिजल्ट जारी नहीं कर रहे, कोर्ट में मामला डेट के ऊपर डेट दिए जा रहा है और प्रेजेंट टाइम पे नीट के फॉर्म स्टार्ट है, भरे कि नहीं भरे आप उनसे भी सलाह ले सकते हो। क्योंकि अगर ये फॉर्म आप भर देते हो तो एक तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, यहाँ से आप बीएससी नर्सिंग कर सकते हो, दूसरा जिपमर से कर सकते हो, तीसरा ड्रीम, इंडिया के प्रत्येक साइंस बायोलॉजी विद्यार्थी का ड्रीम मिलिट्री बीएससी नर्सिंग, जहाँ पर रहना खाना पीना सब कुछ फ्री, एडमिशन ट्रेनिंग सब फ्री, सरकार की सारी सुविधा यहाँ पर आपको मिलती है, स्पेशली गर्ल्स के लिए। और वैसे भी आपको पता है कि PNST में गर्ल्स ही है, तो ये तो सुनहरा मौका है, गोल्डन चांस है। इसके अलावा राजकुमारी अमृत कौर कॉलेज है दिल्ली में, ये भी गवर्नमेंट कॉलेज है, यहाँ पर भी प्रवेश नीट के थ्रू मिलेगा आपको। अहिल्याबाई कॉलेज ऑफ नर्सिंग है दिल्ली में, यहाँ पर भी नीट के थ्रू आपको प्रवेश मिलेगा। ये कॉलेज है, ये कॉलेज के स्टाफ है, देख लो आप, यहाँ पर आप पढ़ाई करोगे। और ये है आपका फ्लोरेंस नाइटिंगेल और ये है आपका डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। इसके अलावा है भोपाल मेमोरियल हॉस्पिटल, यहाँ पर भी नीट का फॉर्म भर के आप प्रवेश पा सकते हो। अगला है भोपाल नर्सिंग कॉलेज, यहाँ पर भी नीट के थ्रू ही आपको प्रवेश मिलेगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि नीट का फॉर्म तो आप भर ही देना। और यहाँ पर देखो, तैयारी की चिंता बिल्कुल मत करना, सारे नोट्स यहाँ पर हमने अवेलेबल करवा रखे हैं, यहाँ पर आप नोट्स ले सकते हो और एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हो। और यहाँ पर ये डिटेल भी दे रखे क्या क्या मिलेगा आपको, देखो यहाँ पर सब कुछ मिल जाता है। आप नोट्स भी पढ़कर चले जाओगे ना तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। Eight three zero two one zero double five five eight notes अगर आपको लेना है तो इन पे व्हाट्सअप कर देना। सो, मेरे प्रिय विद्यार्थियों, यही ऑप्शन प्रेजेंट टाइम पे हमारे पास है। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर गर्ल्स को पेरेंट्स बाहर भेजते नहीं है, है ना, हमको बाहर जाने नहीं देंगे हमारे घर वाले, हम तो गांव से आते हैं, है ना, दूसरे शहर में नहीं जाने देंगे, दूसरे राज्य में नहीं जाने देंगे। देखो ये थोड़ा सा एफर्ट तो आपको करना ही होगा। अगर आप बाहर नहीं जाओगे तो फिर गवर्नमेंट जॉब कैसे करोगे, क्योंकि आपको पता थोड़ी आपका जॉब कहाँ पर रहेगा। अगर आप मध्य प्रदेश से नर्सिंग कर लेते हो तब भी नौकरी के लिए तो बाहर जाना ही पड़ेगा ना, दूसरे ज़िले में जाना पड़ेगा, है ना, दूसरे राज्य में जाना पड़ेगा। तो अभी आपका टाइम काम आ जाए तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ ताकि आपको इंडिया के जो टॉप कॉलेज है वहाँ पर ये कोर्स करने का मौका मिले, क्योंकि आपके मध्य प्रदेश में तो आपको पता लग ही गया कि यहाँ पर कोर्ट आपको डेट के ऊपर डेट देता जा रहा है, है ना, और आपका समय निकलता जा रहा है, और समय ऐसा है जो एक बार निकलने के बाद वापस नहीं आता।
तो यहाँ पर थोड़ा सा प्रयास करो आप, नीट का फॉर्म कम से कम भरो, ताकि कुछ आप तैयारी करके अगर इसको देते हो तो आपको कम से कम पंद्रह से सोलह कॉलेजों में प्रवेश का मौका मिलता है नीट एग्जाम के थ्रू। बाकी आपका जो भी ओपिनियन है आप कमेंट करके बता सकते हो। नोट्स वगैरह, क्लासें वगैरह सब हमने अवेलेबल करवा रखी है। नीट के, PNST के, पैरामेडिकल के सारे नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है, कोई समस्या आती है तो ये हेल्पलाइन नंबर है, इन पे व्हाट्सअप कर देना, सारे नोट्स और कोचिंग क्लासेज के बारे में इंफॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी।